sir par rusi को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। सिर पर रूसी को इंग्लिश में डैंड्रफ़ कहा जाता है। D A N D R U double F dandruff. यानी कि डैंड्रफ़ को डैंड्रफ़ भी कहते हैं, खोरा भी कहते हैं, खुश्की भी कहा जाता है, या सिर की पपड़ी या सिर में पपड़ी पड़ना इस तरीके से भी बोलते हैं। ये सिर के बालों से जुड़ी एक समस्या है, जो हमारी सिर की त्वचा है वो शुष्क हो जाती है और उसके बाद जो है सिर में हल्की हल्की पपड़ियाँ से बननी शुरू हो जाती हैं, तो उसको डैंड्रफ़ कहते हैं। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैं उसके कंधों पर रूसी देख सकता था, तो आप कह सकते हैं I could see the dandruff on her shoulders. I could see the dandruff on her shoulders. या अगर आप ये कहना चाहें कि कई लोगों में रूसी होना आम बात है, तो आप कह सकते हैं dandruff is common among many people. Dandruff is common among many people.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।